बहुत टाइम से हो रहा था हो यारा मिनिट ऐसी बेस्ट हो गया है चाहिए तो अब दो चाहिए तो गाइस तो गई मुझे बता अब तक मैंने क्या किये हैं तो मैंने अब तक आपको क्या क्या पढ़ाया है इसका मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी मतलब रूपकी हुए रहते हैं तो रूपके हुए चार्ज का इसे जाता है ठीक है वह हम लोग यहां पर देखते तो इसे मैंने बुला था और रहेगा तो फोर्स बीट्विन की एंक यूट्वी टू डिवाइड बाए और स्कूर्स और इपल्चिन तो सिंपल सी बाते यह आइदर पोर्स अट्रैक्ट करेगा इस तरीके से ठीक है अट्रैक्ट करेगा तब चार्जेश अपोजिक नेचर के रहेंगे यह यह दो य जब वह सेम नेचर के रहेंगे मतलब पॉजिटिव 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 नहीं तो इस तरीके से हम लोग ने डायरेक्शन भी डिफाइन की थी अब कुछ लोग बोलेंगे सर मुझे नव वेक्टर के फॉर्म में दिखाना है तो आप यूनिट वेक्टर के फॉर्म इसकी उपर इसको मैंने सब्सक्रियों इस बियseat में डिरेक्षन में है तो हम लोग क्या करेंगे इस तो मुझे व्यक्टर क्या होगा इसका मैंनिट्यूट और क्या करेंगे इन्टु यूणिट्वेक्टर आठ ना तो यह वह जाएगा मेरा एक फॉर्म रहता है मतलब यह आपको अभी यह जो मैं वेक्टर लिख रहा हूँ आपका के दर अच्छा होना चाहिए रइट तो एक जो मैं इसको आर वेक्टर इंटू मॉड आप यह कर लेते हैं हम लोग तो इसको हम लोग क्या लिखते थे सब्सक्राइब कोई बोलेगा सब्सक्राइब के फॉर्म में लिखो यह जाता था रही इस दाइट वेक्टर फॉर्स वेक्टर तो अब यह जो मैंने लिखा यह मैंने पहले पादा है लेकिन इतना यह बड़ा आजा चीजी लिखने की जौरत नहीं है कभी-कभी कैसे कैसे होत कोडिनेट्स जोबेक्टरी में लिए रहेंगे वन कॉमा टू कॉमा थी पिर आइक यह कैप के कैप करना पड़ेगा तो एक दम स्केलर वेक्टर वाला चीज हो गया रही तो स्केलर वेक्टर से हम लोग इस चीज को कर सकते हैं इतना दिमाग में रखो यह कुलोंब्स इतना समझ में तो यह था कुलोंब्स लॉव उसके बाद मैंने आपको यहां पर बताया था कोई भी इलेक्ट्रिक फिल्ड में मैंने सब्सक्रिक फिल्ड दिया है तो मैं इलेक्ट्रिक फिल्ड वेक्टर ठीक है अब किसी चार्ज को रखता हूँ तो इस चार्ज के उपर फोर साथा है डिपेंड करता है सकूझ सपॉस्स है तो वि एलेक्ट्रिक फिल्ड के डिशं में होगा सबंच निगेटिव चार्ज के डिनology अदर रखा तो इलेक्ट्रिक फिल कब्सक्र खरपाशिए प्र निगालने का तरीका क्या होता है चार्ज इंटू इलेक्ट्रिक तो इसको सब्सक्राइब लिखेंगे तो इस तरीके से दिखेगा सिंपल सी बात है पोसे इकोल टू क्यू इंटू इलेक्ट्रिक पर अब यहां पर बताओ कि यह तो मेरा हो गया अब मैंने एक और चीज जिसे चार्ज क्यू है ठीक है एक मिट गए रेकॉर्डिंग चाल बेज़े इस क्यू के वज़े से मुझे बताओ चार्ज क्यू अपने आज वोज़ों में कितना इलेक्ट्रिक ना बनाता है तो आप लोग को पता है कि सब्सक्राइब कोई भी डिशन पॉइंट पी पे सब गिविए क्या कि एस चाहिए कि पॉइट पॉइंट पे वेल्यू क्या होगी लेक्टिक कि न में जो सब्सक्राइब झाल क्या होता है सूल बहुत पॉजितिव चाहँ होगा पॉजितिव चार्ज फॉजिव कहां पर होता है अब इसके अंदर चार्ज रखा तो वह इसके अंदर चार्ज रखा तो वह प्रफिल के अंदर में चार्ज रखा है तो उसके उपर फॉस भी आएगा ये मेरा पिछले लेक्ष्टर में हो चुगा तो फोर्स आप और वो फोर्स के से निकालते हैं पॉस इकोल टू क्या क्यूं इंटू इलेक्रिक निकालो इंटू चार्ज कर लो तो यह चीज हो चुकि यहां पर मतलब मैंने सब्सक्राइब मतलब एक फोर्स तो एक चोटा सा इकजामपल में चांठ की यहां पर माइनस क्यूद और यहां पर चाज रखा टू क्योद और बोला कि यह जो चैंटर एक जार्ज रखा एंटर पर प्लस क्यूद तो मुझे उपर ने कोड ना होगा तो हम लोग कैसे निकालते इस क्वेश्शन को किसे करते थे तो यहां पर हम लोग क्या निकालेंगे इन चार्ज के वेशे से यहां पर और फिर मेरा हो चुका था पहले दो रही भी आच्करों मेंने क्या बोला था यह चीन कीन अपने वह ए एंपने फॉर्मूले है ये था इसके उपर मैंने प्रका हुआ है थि यांशी थी एक यह पॉसट्य 마음에 यहाँ फिल्ड रहेगाए एक एलेक्ट्रिक फिल पर्फैन्डिकुलर रहेगा एक एलेक्ट्रिक फिल यहाँ परेड़ रहेगा ठीक है और चांग होगा तो पर्फैन्ड ुब्याद कि नहीं आपको कि परफेंडिकुलर की वैल्यू क्या होगी के लैमडा बाइ आर साइन ठीटा वन साइन ठीटा टू एकदम बिलकुल याद करो यह क्यों के सब कुछ चीजह तो यह पैरल की वैल्यू क्या रहेगी एक लेमडा बाइ सब्सक्राइब कर रहा थे से में इन्फाइनाइट यह वो सब कुछ राइट तो यह था मेरा पहला इतना फिर उसके बाद क्या था कोई भी रींग के वैसे क्या होता है बताओ रींग का रेडियर सब्सक्राइब सब्सक्राइब होगा फिंके डिस्टश एक्स पे यूजयी निकालना है इसको रहेगा क्यूंत और फिर मैंने निकाल लिटी डिस्क के बशे से यहां पर कोई भी डिस्टन्स पे सपोज यह एंगल मेरा फाइड नॉट है तो इलेक्ट्रिक फिल्ड कितना रहेगा तो यहां पर रहेगा इसको बोलते इसको हम लोग बोलते हैं सरफेश चार्ज इन सिर्फेश चार्ज पर यूनिट एरिया यहां पर लैंड़ा क्या होता है चार्ज पर इनिट लेंज राइट अब गाईज मैंने इधर तक क्यू बताए आपको वापस क्योंकि यह सब चीजें हम लोग को बढ़ाने वाला है तो फोने वाली है तो बहुत वह ने वाली है किसी को मैं वापस एक बार देख रहा हूं किसी को सब्सक्राइब अपना यह करना है तो प्लीज हैं रेस कर लो कुछ कुछ लोग थोड़े से लेट जॉइन होते हैं आराम से ठीक है चलो तो अभी मुझे बता कोई यह बोल सकता है क्याई कोई यह बोल सकता है है तो मुझे उता है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ पोर्सेश क्या होती है अब भाई मुझे उता है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ पोर्सेश होती है झे क्या अर misman ने बोला कि यह आसे र preconu8 ये इलेक्ट्रिक लाइन वह सबक्रेश्थ इस्क कैसे उपर कोई भी दोनों चीज़े दोनों उसके बाद मैंने और क्या बता था कि जब भी पास में होती है यहां पर उसके पाद मैंने एक की और बोली तीटिक फिल लाइंस के नेवर इंटरसेग्ट नहीं करेंगे यह पॉसिबल नहीं है ठीक है तो इलेक्ट्रिक फिल लाइन मतलब क्या इलेक्ट्रिक फिल लाइन बहुत अले चार्ज का डिस्ट्रिबूशन रखा है तो इलेक्ट्रिक फिल लाइन ग्यूज वाट नेट इलेक्ट्रिक फिल लाइन तो मैंने कुछ-कुछ-कुछ-कुछ डा तो प्लस क्यूब के बज़े से निकलेंगी माइनस क्यूब के अंदर जाएंगी तो तारी एलेक्ट्रिक फिल लाइन तो प्लस क्यूब के निकलेंगी माइनस क्यूब अब प्लस क्यूब यह च्च्च जदा है और यह चार्च कम है तो मुझे इलेक्ट्रिक फिल लाइन किस्ते जयादा निकलने वाले से ज्यादा निकल के बड़ी ज़िए इलेक्ट्रिक फिल भी बड़ता है तो 30 से ज्यादा निकले गा प्लस्तू से ज्यादा निकलेगा सो निए मैंस यहां सब्सक्राइड है वेगन नीचलनेवाली भता है यहां पर बनाल यहां सब्सक्राइब कहां पर जाएगी जो निकलने वाले इंफिनिटी में चले जाएगी अब यह जो मैं बोल रहा हूं और यह सब कुछ बाद में बहुत काम में आने वाला है इसको बोलते ही इसको फिलड लाइन ऑप एक और तर्म आता है क्या बोलते हैं एलेक्ट्रिक बहुत काम एक इलेक्ट्रिक अब में जाके और एक तर्म आएगा मैगनेटिक फ्लक टो किन अभी के लिए इलेट्रिक फ्लक फोता क्या है तो अब लोग ध्हान सेजोंग वाट इसलेक्ट्रिक फ्लक उल्ड इसंट एलेक्ट्रिक विल्ड ओफ एलेक्ट्रिक फिल लाइन सुटा चाहिए तो अब मुझे बात बताऊ ठीक है कुछ चीज़े बोलता हुआ अब के इसाब से एडिया कैसे एक वेक्टर है कि अब ही हम लोग एरिया को वेक्टर बनाएंगे वेक्टर बनाएंगे फॉर फॉर अवर अब एरिया वेक्टर बन जाएगा मतलब कहते है मैं जभी भी बोलूंगा एरिया जैसे मैंने सपोज कोई कुछ बोला कि सर यह एक ऐसी प्लेट लखे समझ जाओ तो कभी भी धैन में रखना यह एरिया होगा ठीक है अब यह एरिया लेकिन इसका जो एरिया वेक्टर होगा ए अब जैसे की सपोज यहां पर मैंने लिखा यह जो मेरा प्लेन है मैंने सपोज आइसा अब बुझे बताओं यह सपोज मेरा प्लेन है एक्स वैट तो मुझे होता है एक्स यप्लेन में रखा हुआ ठीक है इसकी लेंथ मेंने जबो इसकी लेंथ की है एल और यह दिया है यह अधिन और फिंट्म अब जिसको सब कुछ याद नहीं है इसका मदलब का स्केलर वेक्टर भी आद नहीं है इसको मैंने लिखा वो डायरेक्लि याद नहीं है न भाई तो आपका स्केलर वेक्टर भी समझ जाओ ठीक है तो गई में रखना ओके एम आई लैगिंग अभी चाहिए सरी एक्स्प्लेंड करते वक्त आपका आवज गया है यह सर्व वेक्टर का अभी आवज आ रहे हैं वापस प्रॉपर अभी की कैसे है यह सर्थ एक डम प्रॉपर है तो अब गैस यहाँ पर देखो सपोज एक्वाई प्रॉपर कि वापस गया सर अटक पे स्प्रॉपर गया आवज हां सर लाइग हो कभी भी हमेशा क्या होता है टू डाइमेशन होगा तो उच्छा वो जो वीडियो फ्रीज होगा अब दस पंदर सिकेंद के लिए हैंग हो जाते हो झाल अब शाइब से अभी होना चाहिए सही अब मुझे आपे बता यह यह लेंटे पे तो कोई भी एरिया को कोई भी एरिया को परपेंडिकुलर वेक्टर किसका रहेगा मुझे बता और अब अब अपन प्लेट में रखा है तो एडिया वक्तर उपर नहीं तो नीचे तो नीचे तो नीचे अब शुक्त हो टो आप मुझे जो इसका इसका एडिया स्सक्राइब कहाँ कहा पर कितना रहेगा इसको अब और इंसाइज भी हो सकता है तो इस केस में एरिया वेक्टर को क्या लिखूंगा पाई आर स्क्वेर पाई आर स्क्वेर के कैप अचुट में प्लस मत लाको छोब यह पेंदिक्टीक्व अगए फिश्रक्र फिर्ण अब क्प्लस मैनस प्लस मैनस अब मैंन प्रफजकु से लेना है माइनस बीडेल के समझ में अब कि अग्दम फिंपल इंप्लक्स नहीं तो मुझे बताओ मैंने बोला इरिया दोनों से बनती है तो बिल्कुल ठीक है किसी ने लिखा एक हुए पर थे लिखव करने के लिख्या वेक्तर एंड एरिया वेक्तर दोनों को दोनों का लेना पड़े कि है तो electric field dot area electric field जारा है कुछ area से this area area of cross section कि area of cross section अभी समय पढ़ा हुआ अभी कि किसा सब कुछ हो गया तो ka definition यह हो गया यह कॉस Xथा वह थेटा एंगल बें विट्वीन एंगल वेक्टर एंधुल एंगल होगा थेटा होगा यह तो अपन अब मैं कुछ प्रवात पर इसना लिखो पटावट इलेक्ट्रिक प्लक्स करेंग डाल दो डायग्राम लिखो और यहां पर इलेक्ट्रिक प्लक्स का डेपिनेशन में लिख दिया इडॉट एट्रिक फिल वेक्टर डॉट एडिया कि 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 फिजिकल मेनिंग बताता हूँ पहले यह तो लिख कि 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 यह कि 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 90 दिरोएग्र फिलच क्या हो जाएगा फीली cannabis हो कि यह पर उलेक्ट्रिक फेह यहाँ है कि समझ में आ रहे हैं perfect example तो यह तो दो हो गया चलो तीसरा एक्जामपल एक्जामपल मैंने बोला कि सपोस्थ एक कुछ ऐसे हैं ठीक है ने हैं यहांен पर यहां पर थोड़ा वह सन गहिं और यह यह मेरा से इलेक्ट्रिक फिल समझ में आ रहा है गई यह होगी यहोगी घ्र क्यों किवेलीव होगी तो यह थीटा समझ में आ रहे गई ओ सीट यह जाएगा एलेक्ट्रिक तो यह तीन एक्जामपल तो एक्दम बेस्टिक एक्जामपल मैंने बता है ठीक है इसमें इसमें कोई दिक्कत है क्या इसमें इसमें एक्जामपल 3 में डायग्राम कैसा है आपकी तरफ देगा यहां यह देख लो यह जो बूक है इस तरी के से एसे तो यह केस में कैसा है यह के समझे बूक कैसा है एसा है और इलेक्रकेश जा रहा है और इलेक्रिक फिल्ड रिक्तर दोनों पर पर्पेंडिक्लर हो गया हैै तो इलेक्ट्रिक फिल्ड एंड अदर कुछ एंगल हो गया है है खेक है अब मैं आपको बज़ाता हूँ अब मैं आपको बज़ाता हूँ कि जैसे यहां पर एडिया विक्टर एसे लिए अब एक्जांपल पॉर जब दूंगा तो आपको समझ मैं आपका सारा का सारा यह दूर हो जाएगा आपके सही हो जाएंगे यह इतना लिखा आपने इतना लिखा क्या इतना लिखा चलो अब मैं एक्जांपल पॉर दे रहा हूँ अब थोड़ा सा आपको कंफीजन कंफीजन नहीं मतलब आपको कंफीजन होगा तो भी दूर हो जाएंगे कि अधिक है यह पूरा का पूरा क्यूब है अब ऐसा पकड़ो इस क्यूब में इस क्यूब में लेक्ट्रिक फिल्ड वेक्टर ऐसे जा रहा है उपर इलेक्ट्रिक फिल्ड वेक्टर उपर जा रहा है तो अब मुझे बात बताओ अब मुझे बात बताओ इस पूरे क्यूब में थे डाइमेंशन फिल्ड उपर जा रहा है तो अब बोला है कि मैं यहां पे दो सर्फेस जो लिख रहा हूँ इस यहां पर लिखता हूं यहां पर यह सर्फेस की बात कर रहा हूं और मैं एक इस सर्फेस की बात कर दो कुछ लोग बलते हैं अब मुझे इस बात बताओ गैज अब यहां बसको कोज दो एक एरिया में रखना कई चया में रखना यहां पे यहां पे क्या हो अब तूम दिमांघ में चैसे अब एक सिंपल सी बात है यहां से इलेक्ट्रिक फिल लाइन यहां से अंदर घुश रही है इलेक्ट्रिक फिल लाइन यहां से बाहर निकल रही है यहां पर एक फिल लाइन बाहर निकल रही है इतना तो पहले मुझे वाले सर्फेस पे तो नीचे वाले सर्फेस पे तो नीचे वाले सर्फेस पे अलग कलर से रिखता हो यहां तो अंदर गुट के डाइरेक्शन में होगा तो मुझे बता हो जब अंदर घुट रही है तो फ्लक्स इन में यहां पर लेक्ट्रिक फ्लक्स इन कितना हो जाएगा यहां पर पाकड़ लिया मैंने इन फ्लक्स इन हो जायगा के वोगए समझ में आ रहे gen इंसे ठीच हो जाएगा लेकिन फॉसलग्स पॉसलग्स समझें है यहां से ट्र बाएर निकल रहा है यहां पर बाएर निकल रहा है यहां पर बहार निकल रहा прек मामें इसको बोलुंगा फ्लक्ट आउट और की सां अच्थ हम में लख आट उड सॉं इंगीodge क्याव कोशित डीय्स एड विसक्ट अट द्रय आड अ कि भी एफ दो यह पोजाता सो यह मुझाखता ना बड़ी जना है सीले हो रज़ तो कुछ भी एक्स बाइशन नहीं है कि मुझे लगते हैं सब बारिज का मोसम है ना कि मैं अपने मोबाइल डेटा पर जाता हूं एक मिनिटों को मोबाइल डेटा पर जाता हूं देखते कि मोबाइल डेटा पर अभी सब्सक्राइब लेक्तर बेश्य करें अब है अभी आवा चॉन होता है करें कि दो के दो ऐडिय मेरेटर के दो औप्सिन रहते हैं टीक है एक एरिया विक्टर ऊपर रहेगा नीची हो नीचे वाला जो बॉटम और तरफे से उसके लिए उपर रहेगा तो नीचे रहेगा आजब इलेक्त्रिक ट्रॉप्ल खुश रहे हैं किकी जगे के अंदर लेगा सब्साइब है और इलेक्टिक स्थे कुच्त बाहर निकल रही तो को छे मैं इतना समझ में तो मुझे बता यहां परकितना हो जाएगा बाएब तो उपर है तो और इलेक्ट्रिक अंकितना हो जाएगा यहां पर होजाएगा चुनित्अक क्या टका कितना है ocoles आंसर कितना हो जाएगा जीरो अब एक चीज़ है में रखना ना वाट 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 इलेक्ट्रिक फ्लक्स कोई बोलेगा सार एलेक्ट्रिक फ्लक्स मुझे क्या देता है तो हमेशा यह एक्डामपल लिखके रखो पहले एक्डामपल लिख रखो फिर मैं आपको बोलता हूं इसको लिखो इसको ड्रॉप करो अगर क्यूब होलो होगा तो अगर क्या अगर क्यूब होलो होगा तो नहीं होगा कुछ हम लोग एडिया प्रसक्षण यकोज़िक लेका क्रॉस अ की कि अगे एक जगी पे प्लस लेने का दूसरे जगी पे माइनस हैं डालने का कि तो टोटल नेट फ्लक्स कितना हो जाएगा टोटल नेट फ्लक्स जिरो होगा समझे इस अध्याइश इस आज स्क्रीन रिफ्लेक्ट नहीं करें कि हमने सब स्टेटिंग बदल दिया कैमेरा का कि कि अध्याइश प्रॉब्लम हो रहे हैं इसमें इंटरनेट में आशर अब बीच में हैंग हो जाते हो और हमरे आवाद आपका आथी भी ने कभी-कभी हाँ वही मुझे भी साल लग रहा है एक मिनिटे काम करते हैं मुझे अधर आपने तो अध्याइम अध्याइब अपना जीओ का निट गई आज अध्याइब बारिज बहुत है तो बारीज वाला मुसम है इसलिए अध्याइब प्रॉब्लम हो रहे हैं इसा लग रहा है इंटरनेट का कि मुझे यह लेक्चर को अध्याइब तो मेरा पूरा कावडा केडूल भी घरते हैं आप समझ रहो ना अध्याइब अध्याइब तो इंडिकेट वाल्यू अफ लग्स हमें साइन की जरूरत लगती है लेक्टू इंडिकेट डिरेक्शन दन हाविज़ेटर स्केलर कॉंटिटीटी इस तरो यह बने प्रॉपर आरे अवाज किया टक रहे तर कुछ भी आवाज नी है कि आवाज आ नेया जारहे बाई नहीं हिजरन कुछ पर्वाज आरहए बहुड़ां प्रॉपर आरहे है एक डर न है तो आप लोग फोड़ा सा जब मैं एक्स्प्रेंट कर रहा हो तो करते हैं मतलब मुझे मैंने क्या बोला है कि देखो दो एरिया प्रॉस सेक्षन होंगे तो एक एरिया को हम लोग प्लस लेंगे दुसरे को माइनस लेंगे समझ में आ रहे हैं तुमको कर लेंगे दुसरे को माइनस लेंगे दुसरे को रहा है अब अब एक्सि clampsल सी वागार को सब लोग यहां पर देखो सब लोग यहां पर पर टे एक सिलेंडर लिया मैं एसगहां such a film लेंडर है ठीक है और उसका रेडियाज आर है चलो बताओ मुझे और इलेक्ट्रिक फिल ऐसे हैं यह हो गया मेरा इलेक्ट्रिक फिल वेक्टर तो मुझे बताओ कहां पर फ्लक्स इन हुआ कहां पर फ्लक्स आउट हुआ फ्लक्स आउट कहां पर इसपना है रहिए लेक्ट्रिक की वेल्य में लेता हो उइझ कितना हुआ कि ढगला यहां पर यहां पर ऑभी एरिया विक्टर जो आए बतर होगा देखो यहां पर इस सर्पेस को परफेंडिकुलर एरिया वेक्टर होगा तो एरिया वेक्टर यहां पर हो गया कोई बोले हैं तो इसके तरफ और इधर एसा हो रहा है तो इधर एसा लेंगे तो एक में फ्लस होगा दूसरे माइनस होगा आपको समझ में आ ऊढ़ी समझ में आ रहे हूँ सो इन कितना होएं हाँ पर इनको मैंने लिया सपोस्थ एरिया एरिया को लंब करने पाई रसुकust को तो फ्लस आुट कितना होगा इनटेंगे माइनस इनफाए आर्सिए अपको समझ में आक है तो मुन्हाइज नेंट पर अंठ नेंट फ्लक्स कितना है अफसर कितना होगा नेंट फ्लक्स कितना हो इन फ्लक्स co फुम स स्थल्ट इन स्ष आंतर कितना हो जागा है आपे जीरो जीरो फु contagious जाज़ सरफłam लो टो सी यह जी दिनी ने डितर今 फीर हो टंर फैन ghost यह यह लैग हुआ क्योंकि किसी का फोन है मुझे बताओ किसी में पूछा कभी-कभी ऐसा पुछते हैं कभी-कभी पूछेंगे अरे इस सर्फेस से कितना फ्लक्स जा रहा है कभी-कभी पूछेंगे फ्लक्स तुर्फेस तो डायरेक्ली इन्टु पायर स्कूर्ड लिखने का समझ में आ रहा है मैंनिटूट पुछाओगा ठीक है तब प्लस माइनस साइं यूज नहीं करना है ठीक है कभी-कभी-कभी-कभी क्वेश्चन में दोनों सर्फिस आगे यह और यह बी तब हमना फ्लक्स एक को अपने पॉजिटिव दिये तो दूसरे को निगेटिव देनेगा कि इसको फॉलो करते हो कोई सकते हैं यह सिलेंडर का यह वाला बॉलख कितना जाए यह वाला यह वाले पार्ट का अप एरिया जेखो गया लेक्टिक सर्फिस दोनों क्या परिपेंडिकुलेर स्लेक्टर ना कि य remembrance इसके अंदर से कितने यह बने से इसे खुएा है इंज शुक्रतекс स्विपलेशा किन सुब धरी अवह सब्सों सरक्यूलर एग में सब्सक्राइब के तूरइन में रखना एंध temporada समझे क्या समझे गया तो सरक्यूलर पार्ट होता है उसके जीरो जाएगा लेकिन यहां पर इतना जाएगा जो में डाइगराम में बताएगा तो अब समझ में है प्लक्स समझ में प्लक्स क्या होता है अब मुझे लेक्ट्रिक फिल लाइंस की देंसिटी में बढ़ाई तो इलेक्ट्रिक फिल लाइंस में बढ़ाई तो इलेक्ट्रिक फिल लाइंस पास होंगे उतना ज्यादा इलेक्ट्रिक फिल लाइंस पास होंगे उतना ज्यादा इलेक्ट्रिक फिल ल जितना जादा एलेक्ट्रिक फिल लाइंस पाथ होगे उतना जादा ःड्लक्स होगा क्या बोलेंगे इस दिर मेजर और और अपना है तो आप लिको यह को कि पिल्एक्षिक फ्लयक्ष लिखो इसको इसको मेंजर आप कि घ्लेक्ट्रिक थे सामने यह वेजर औहुँव्ख एलेक्ट्रिक फिल लाइन है कि इसमेजर आफ नंबर ओफ एक्ट्रिक फिल लाइन संदि फासिंग फिवन एरिया ँदिद अटि बात तो पर चीज जो मैंने बताया इटू सिंपल था ठीक है मैंने यहां से इलेक्टिक प्रस को डिफाइन किया अब मैं धिरे धिरे गॉठ प्लाव में घुसने वालो ठीके गई अब सबसे इंपॉर्टन पढ़ गई सब लोगी सब लोग यहां पर देखो कि लिखा अपने लिखा अपने कि अले लिखा गया कि इस अमेजर ओफ एलेक्ट्रिक फिल लाइंस पासिंग फ्रू गीवन एरिया कि मांशू ब्लारे तो तू स्क्रीन शेरिंग भी देखा करना सिंपल वीडियो से मत देख क्योंकि आज एक्चुलिए इंटरनेट क्या प्रॉब्लेम सब जगे पर है कि मुझे ऐसा नहीं लगता मुझे लगता कि और बाकी सब्सक्राइब प्रॉपर है जैसा पहले तो यह हां ठीक है इट इस इस मेजर ओफ नंबर ओफ एलेक्ट्रिक फिल लाइंस पासिंग फिवन एरिया कुछ भी तो कुई दिक्कत नहीं अब चलो आगे बढ़ते गाई कि अब सब लोग यहां पर देख और थोड़ा सा क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन अब मुझे बात बताओ मैंने कुछ ऐसे दिया इसे ऐसे बढ़़ा है तो मुझे अब मुझे बोला है कि जब मैंने इलेक्ट्रिक पिश्चर विए ऐसे घ्याdarका बताओ मुझे यहांपे मैंने इलेक्ट्रिक फिल लिया तो रहाले ह Mia कितना होगा प्रूब यहाँ पर दिखाए ठीक ठीक पूछ तो है एक है मिस्फेरिकल कर देखे को अब को समझ में आरा है मैं यहाँ पूछ रहूं कितना होगा कोई इसका निकल सकते हैं कि इसके इस पूछा है किम इस फेरिकल से कितना फ्लक्स होगा जो मुझे इस पात बताओ कोई बोले गाई कोई मुझे यह यह मैंने सब्सक्राइब आप तक यहां पे उलेक्ट्रिक फ्लक्स दिफाइन किया था यह फिर फ्लक्स दिफाइन किया था जो कॉल आगया अभी मेरे एरोप्लेन मोड से अठा जया तो लोग कॉल करने लगए गजे लोग होते एक बार कॉल कट किया तो उनको समझता नहीं वापस कॉल करते हैं ठीक है दो बार उसने कॉल किया अब यहां पर मुझे बताओ semester छो यह कि क्या होता है यहां तो क्या होता हैं इंटीक्रेशन करना पढ़ेगा आपको बहुत गंदा लगता है इंटीग्रेशन करना पढ़े गए तो मुझे क्वाछे में बात ब pää कि सब लोग यहां पढ़्ञक के पहले सब्सक्राइब पर लिखता हो गाई सब लोग ध्याय में रखना यह जो डेफिनेशन है यह यह जो मैं आपको बोल रहा हूं यह नीट वालों के लिए इतना ज्यादा नाहीने नहीं रखता लेकिन फिल एक बार इस देख लो उसका आपको आने वाला नहीं रेकिन पता होना चाहिए पता होना तो मुझे बता है इस तरीक है का कर्व को मसलित है कर प्रोब्लम शैनकर चोटा-चोटा करव आपनेलिकर इसे हो गया यहां का एरिए क्रॉस dir ओ गए की नहीं हो गया तो एक घान लाग तो इसके अदर का थीटा इधर अलग इधर एक अंगल पुछ अलग इधर एक ही और गुच घुटी बदल रहे कि नहीं बदल रहे तो हम लोग लेक्टित से small flux small electric flux वेरी स्मॉल एरिया डी ए अब को समझ में आ रहा है मैंने क्या लिखा यहां पर इवेक्टर डॉट डी ए वेक्टर ठीक है यह उतर स्मॉल एलेक्ट्रिक प्लक्स जैइमेंगे एडवांस वालों को समझना बहुत जरूरी है ऐब मुझे बताव मेरा रहेगा अरी मेरा फ्लच रहेगा इसका विए इंतिग्रेशन वे इंतिग्रेशन ओब तो मेरा इंतिग्रेशन आव view ए इंट्वैक्टर हर दूट दूट डीए वेक्टर हमें टेक्तिक के एक्ट्रीशें कंएग्शल पिप्रищकल parad maid सब्सक्राइब करेंगे इलेक्ट्रिक फिल एरिया थीटा के मतलब एरिया के अंदर का सब्सक्राइब बदल रहा है कुछ भी इस वेरियेबल होगी तब इसको लिखा आप लोग इस विल्यूस पर वेरियेबल सी राइट इंटिग्रेशन ऑफ एडिये को सिता करेंगे इसको लिखो फिर अपन आगे में जाएंगे आगे में जाएंगे सब्सक्राइब करेंगे इसके बात करने वालों पहले यह तो लिखो फिर इसके बात करेंगे लोग इसमें लोग लिखेंगे यहां पर वेरियेबल इलेक्ट्रिक मतलब इसके बीख्ट्रिक वेक्टर डॉट एरिया वेक्टर यह एक्दम इसके बीख्ट्रिक वेक्टर अच्छे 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 वालों के लिए सर अभी किसी ने कॉच्छन पूचा था की अपनने फ्लक्स को अच्रार कॉट्टी वताया थे बट इसके अंदर तो अपनने डायेक्शन भी लिया और मैगनिट्ट्ड भी लिया है तो फिर वो स्केलार कॉट्ट्टी क्यों प्लट्स को कहां पर मेगनिटूड ने डिरेक्शन दिया है मैंने इलेक्ट्रिक फिल है एडिया वेक्टर को डिरेक्शन दिया है ना ओके सर्थ उसका डॉक्ट प्रोड़क्ट हो था राइट ओक गॉट इट सर्थ ओके सर्थ तो यहां पर मुझे एक पास बताओ चलो मैं मुझे एक च्टा साइक क्वेश्चन में पूछ तो अब यह क्वेश्चन सौल करने के पहले सब्सक्राइब हो गया इसा होता है क्या तो कही कोई सब्सक्राइब कोई क्रॉस सेक्षन में सब्सक्राइब कुछ गुस रहा है एक लाइन गुस रहे तो उतनी लाइन बाहर निकलेगी कि नहीं निकलेगी तो जितना फ्लक्स इन होगा उतना फ्लक्स आउट होगा अब कि जरूरत है कि कि यहां पहुंट हो enhance कि इसका मतलब यहां पर कुछ नव कुछ क्या होगा कर het इस एक पी इल्एक स्क्या बाहर निकलेगी पिल्स कहां पर खुलत हूं हो प्रॉक्णलर एडिया से इस टेसार्म क्यों हो रहा है से क्या हो रहा है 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 मुझे बता इन उतना ही फ्लक्स कितना होगा अब मुझे आउट को या जो हेमिस्फियर से फ्लक्स निकालना है तो मैं निकाल सकता हो कि उसके लिए अलग अलग लग लग तो मुझे बताओ यहां पर प्लक्स इन इजी या फ्लक्स आउट इसी तो प्लक्स इन की वैल्यू कितनी है थाप इलेक्ट्रिक फिल्ड डॉट एयरिया वेक्टर रहए यहां पे जो एरिया विक्टर होगा और एरिया की वेल्यू क्या हो जाएगी तो यह हो जाएगा मेरा फ्लक्स इन और यही मेरा आंसर फ्लक्स आउट ठीक है क्योंकि फ्लक्स इन इन इकोवल टू क्या हो जाएगा फ्लक्स आउट मैंगिट्वाइज बराबर ना जो फ्लक्स का दोनों का चीज सेम हो जाएगा कि नहीं होगा अभी तो वहला क्योंकि ने इलेक्ट्रिक फ्लक्स पर टोटल जीरो होने वाला है कि समझे गाइज तो यह कुर्शन किसे सौल किया अपन ने टोटल फ्लक्स जो अंदर घुसते हो ने फ्लक्स बहार निकलते है उससे सौल सब दिया रही गाईज कि मुझे बताओ समझ में आ रहे हैं ऐसे आते हैं डायरेक्ट यह एक बार जाते हैं भाई जही में में भी आते हैं क्वेश्ट्रिक यह जो फ्लक्स आउट्स थ्रू है मिस्फिरिकल एरे इसको एक बार इंटिग्रेशन से करके दिखाओगे सेम आंसर करते रहे ना तू घर पर पूरा दीन और निकल देना अब अब आगे आगे करते हैं आगे बढ़ते हैं कि अब लिख्के हो गया यह लिखो फड़ाफट लिखो फड़ाफट लिखो फिर आगे बढ़ते गई अब मुझे बात बताओ अब मुझे बात बताओ इसी में इसी में इसी में मैंने यह तो तेम रखा लेकिन यहां पर कोई भी टाइप का इसे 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 बना है कुछ फरक पढ़ेगा क्या बताओ मुझे और मिने बोला यह एसे रैंडम सर्फेस से यहां पर बना दो इधर से मुझे इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालना है ठीक है तो होने वाला हैju अ take one मुझे होगा तो क्या होगा इंतु क्या होगा Victoria की नहीं होगा गई फिरेंट लेंटर जचल वाल आपण मेंशिंव अब आनेवाले अपना मैंशिक यह वह मेन देखते है आगे पढ़ते हैं अलेक्तिक पी लैंस दिखा दिए अथी कहा से हरे वह मतलब और यह निकलता को निकलता है कोई न कोई एक कोई चार्ज कोंबिनेशन या वह बड़ाइन चार्ज प्लेख घज अब तो मैं काम करता हूं अब काम करता हूं एक सिंपल केस लेता हूं चीक है सब लोग यहां पर जबने एक बात बता हो मेने क्लस क्यू चार्ज रख़ा है और मैंने क्लस क्यू चार्ज रख़़ा है तो मतलब में इसे दिखाई ठीक ऐसे दिखाई तो मुझे बता टू की कैसे दिखाने चाहिए कि थोड़ी सी थोड़ी सी थोड़ी सी और ऐसे दिखेगी अपको समझ में आरे में क्या बोल रहा हूं ठीक है अब मुझे एक बात बताओ गाई मुझे बात बताऊ तो अब मैंने यहां पर प्लस क्यूट के बाजू में मैं मतलब मुझे बताऊ जो जो यहां चीकल रहा है उरिजिनेर कर रहा है इस पर पंपो तो नुट रहा है हो नहीं हो है हो लो रहे हैं को रॉछ नहीं हो लगोने का सब्सक्राइब उसको मुझो लिए उसको epsilon क्या पू για बहुंत है तो यहां पर एक चीज बंद गई एक चीज बंद गई मतलब यहां पर पूसמה सकता हूं epsilon not into flux उन पूट क्या बन लुग बंदगा कुई हम लोगовой क्या बोलत지만 इसको वो क्या बोलते गॉस लॉओ ठीक है तो यह गॉस लॉओ गया यह क्या हो गया गॉस लॉओ एपसलोन नॉट इंटु फ्लक्स इस इक्वल टू चार्ज अब इसको मैं कुछ-कुछ बोलूँगा लेकिन मैं अभी तक सिंपल से क्या बोला बता हुझे अब इसको एक्सप्वेंट करने वालों इसको मैं करने वालों जितना मुझे जितना मैंने चार्ज बढ़ा है उतने इलेक्ट्रिक विल्लाइंस बढ़ी की नहीं बढ़ी कि बड़ी ना इलेक्ट्रीक पिल इंटेंसिटी कि जदा एक पिल इन इसकी जदा है तुम लोग को पता है जितने और इलेक्रिक फिल लाइन जितने जादा होती है तो यहां पे तो तो यहाँ पर नमबर आप पाची तू यहाँ पर यहाँ पर यह जादा है तो सिंपल मतलब इलेक्ट्रिक फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू चाज तो अब मुझे बता है इस प्रोपोर्शनल टू चाज तो मेरा इसकी वैल्यू भी मैंने दीए आपको अच्छे से डिफाइन करने वाला हूँ है ठीक है मैं वापस बोड़ा हूँ अच्छे से डिफाइन करने वाला हूँ हुआ है अग्या च्छे से लिफाइन करने वाला हूँ हाँ हेली डाल दो गॉस्ट लोग हेली डाल दो गॉस्ट लोग है बहुत इंपोर्टन पॉइंट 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 झाल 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 आगे बड़े आगे बड़े गई आगे बड़े गई आगे अब मुझे एक बात बताओ गॉस्पला में दिख़्ा है अब यहां पर सुन अच्छे से इलेक्टिक इंटेंसिटीं नतिंग बड़ इलेक्टिक फिल अहां पर दिमाग में डाल एक आपर देखोए देख्वा कि एक मुनिटा नेट सौरी तो गॉस्ट लॉख अब गॉस्ट लॉख क्या है ठीक है अब गॉस्ट लॉख का मैं थोड़ा सा मतलब मैं आपको एक चोटा स्कीज इसमें करता हो गॉस्ट लॉख के पहले मुझे बता हूं कि भीच ग्माइब दिफाइन का ये काई अ क्योवड दिया और और जरॉख करना थाधेर होना चाहिए द्दान मुझे माईब ऊस्ट और पूरी तरीके से पूरी तरीक है तो मुने से तो पूरी तरीके से करेंगे पूरा का पूरा कोई भी सर्फेस बनेगा ना के सबसे मतलब आच्छे दिखते अपने को समझने के लिए सबसे इजी सबसे सबसे नहीं तो कोई बोलेंगा सरक्ण क्यूब ठीक है तो क्यूब कर सकते कि नहीं कोई बोलेंगे कि कर सकते हैं तो कोई बोलेंगे सब्सक्राव कर रहा है का अब को समझ लिखा है यह पर क्यूब को समझ गया है कोई कीव बना दो सर्था एसे वाला कोई बना दो अब यहां पर कितने सर्फेस में लिखें यह सारे के सारे एड़नी सर्फेस ती डैमेशन सर्फेस हैं इस पिर इन सारे सर्फेस इस ने इस चार्ण को क्या किया है इंचलोज और इन सार E बदम ये शार्ज करें इंपने में से निकालता है बहुत इंपपर अपने में णिटराइब,- तो यहां पर क्या निकलने वाला है अपना चार्ज अपने वे इसा निकालनेवाला मुझे कोई भी सर्फेस से कोई भी सर्फेस से आप इसको देखोगे मतलब से देखो से देखो कहीं तरफ रहे गाओ या वदलते जाएगा यह सब जगे पे मुझे बताव सब जगे पे जो रहेगा वह सेम रहेगा तो अब सबोस्थ सेम रहेगा ठीक है अब जहीं में रखना जो मैंने आपटे बोला तो वह जो फालग को क्या डिपाइन किया एकोफ लूटट इस एकोफ डूट इस एकोफ टू इस एकोफ टू चाज इनक्लोजड अब यहां पर इस लिखेंगे शॉट फॉर्म ऐसा लिखेंगे एपसालन नौट इन्टु फ्लक्स इस इक्वल टुका लिखिंगे चार्ज इन्टु और यह जो मैंने सर्फेसेज ड्रॉ किये आप बैसे कुछ-कुछ लोग क्या बोलेंगे सर मुझे ने क्यूब अच्छा लग तो तुम क्यूब करो क्यूब के अंदर से भी उतना ही जाएगा कोई बोलेगा इमेजिनरी इमेजिनरी सरफेसे मैं यहाँ पर बोलता हूँ इसको मैं लिखता हूँ इमेजिनरी सरफेसे यह सारे के सारे imaginary enclosed surfaces इमेजियर इंको सर्फेस जो मैंने बनाए है अब यह गॉस का एरह तो उसको हम एक नाम देंगे उसको एक नाम देंगे उसको नाम देंगे भाई लेकिन हम लोग उसकर रहे तो उसको में नाम देंगे जो स्वेस्च एक बोलेंगे इसको पन आप गैज समझ में आ रहे हैं इस पूंब लोग क्या बूलेंगे गॉशियन सर्फेस इस थिक यह जो इमेज़रा इसमें ड्रॉ किया है इमेज़री इनक्लोज पार्फेस जो मैंने ड्रॉ कि उसके गॉशियन सर्फेस डिकलो थिक है गयाइज एक पंगा मैंने सब जगे पे किया है और आपने बहुत अब पर तरीके से नोट किया यह जी यू ए फारी काइज कि ऐसे तुम अभी देखा में अब कुछ ते और यू अलग-अलग हो रहे हैं मेरा आजके पतहा है कि मेरे को आगे पीछे हो रहे हैं ठीक है लिख दो इसको गॉष लो लिख दो फटाफट चलो सब लोग यहां पर लिख दो इतना लिख दो पहले इतना लिख दो कि मैं वाप्पस हो मिस्टेक कर दो बराबर जी यह हुए है गॉशी है हुँ है लिख दो लिखो कि अधिक्ते रहो गई अपको पहले मुझे बता है वह समझ में आ रहा है किया कि अधिव कि अधिए कि कि अधि़ाए कि में कि कि अधिडियों कि अधिक्या कि अधिग्या के लिख आज बहुतु आफ्यायर कि पहले प्लस की उचार्ज तो यहां से बाहर निकल इतना समझ में आ रहा है सबको जो में अभी आपको बताया वह समझ में आया कि नहीं आया पहले वह बताओ चलो जो भी इमाइजडी सर्फेस में ने ट्रॉब गया उसके बाद उसको लोग बो लेंगे गौश्यन और उसमें क्या लिखेंगे एप्सेलर इंटुट इकल्ट इकल्ट चार्ज इंकलोस्ट राइट ठीक है गाई चलो आगे बड़े आगे बड़े गाइस आगे बड़े अगे बड़े तो अब मुझे एक बात बता हूँ चलो मैं आगे बड़ता हूँ अब मुझे में एक बात बताता हूँ ठीक है एक चोटा चीज़ कोई पूलेगा सब्सक्राइब तो मैं यहां पर निपता हूँ एपसलान नौट इन्टू फ्लक्स इस इकवल टू चार्ज इंप्लोज ठीक है तो चार्ज इंप्लोज इस तरीके से लिख देता हूँ मैं यह हो गया ऑब मैं दो क्वेश्चन दे रहा हूँ किसी का कुछ माइक चालू एक है भाई देवश्री माइक बंद करो ठीक है यहां पर देखो केश्वन एंड केश्टू अब यहां पर देखो इसमें फरक्या उसमें फरक्या लेज्से में लीखा यह एक स्पिर एस पिर को चैंप और इस एक पॉइंट चर्ज क्यू रखाए यहां पर वह एक सब्सक्राइब लेकिन यहां पे कोई पॉइंक चार्ज नहीं यहां पे इलक्तिर्क फिल्ड है वह उडिकी घुनिफॉर्म इलेट्रीक पिल्ड इस तरीके से पहीं से तो आया है यह इस पुरे से जा रहा है कि मैं युनिफॉर्म इलेक्रिक फिल्ड में एक आसा स्पियर रखा गाए दोनों में नेट कितना होगा प्लक्स कितना होगा स्पियर के थूप बोल सकते हैं यह क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मतलब एक प्रण को समझ में तो आपका आपको सम्झ में बताो मुझे पहले में कितना होगा दुसरे में कितना हो इस पहले मिझे नौदूसरे में कितना हो छलो एक बाहत मज़व सेकंड में तो कन्फिरोव तीन हो रहा है उतना ही व्लक्स हो रहा है तो जितना इन्साइड में फ्लक्त है उतना है तो धीरों कितना होगा वापस देखो सारे आंसर में कितना हो कुछ लोग सही दे रहे हैं कुछ लोग गल्टी कर रहे कि बाइस दिमाइक लगा थोड़ा सा भाई दिमाइक लगाव मुझे बात बता में मैंने गॉस्फ लोग क्या निकलने वाला मुझे बता है कोई भी चार्ज्ज अपने मैं से कितना निकालता निकालता है कोई भी चार्ज अपने में से कितना इंव निपालता है कोई भी चार्ज अपने मैं से अपने CP ninkles क्या बोलता कोई यहां से कितना निकलेगा यहां पर किक्ष्ट कि वैल्यू कितनी है क्यूं इंकलोज तो मुझे बताओ यहां पर को स्पेर रहे की नहीं है तो इंकलोज सर्फेस से कितना फ्लग्स निकलेगा कि अरे यहां पे इंक्लोज तरफेस से कितना निकलेगा क्यूंब आफ सलन नौट की वैलुऊ ही क्यूंब से समझे क्या है आपको समझ में इसमें और इसमें फरक्ष्ट क्या है कि अरे प्लस क्यों प्लस की होगा तो बाहर निकलेगा माइनस के अंदर आ रहा है इसे कि अधिक्या मैं आपको क्वेशन दूंगा तो आपको समझ माएगा पहले मुझे उतना समझ मैं इतना समझ मैं कि पहले अच्छा क्वेशन देता है अब मैं अलग अलग प्रेशन देता है अब मैं आपको और समझ मैं अब अब मुझे बता इधर से कितना निकलेगा इस क्यूब से कितना अब यह क्यूब के एक्जाक्ली सेंटर में चार्ज है होगा है कितना होगा है अरे सिर्फ एक इस मुझे तो गॉफलो याद है तुमको गॉस्फलो याद है और याद रखाए एप्सलन नॉट इन तुफलक्स इस इकवाड टू चार्ज इंप्लोज तो फ्लक्स तो फ्लक्स कितना तो क्यूब निकलेगा देशिट फ्लक्स क्या हो गया क्यूब है अब कोई बोलेगा अब अच्छा क्वेशन हो गया अच्छा क्वेशन मतलब क्या मुझे बताओ अक्षे अब पडाता हूँ तो तुम्हारे जो भी डाउट होते है जब हम लोग रिवीजन करते हैं तो रिवीजन में उस चीश कोिए वापस देखने का और सोचने का और तुम्हारे उप्नेगा तुमण पढ़ाते लाऊट लाओगे तो नहीं पढ़ा रहा हूँ तुम च सोचते वक्त तो कभी भी धाय में रखना लेक्चर कभी भी अच्छा हो ठीक है यह चीज मैंने मेरे लाइफ में हमेशा इवन कंपनी में भी अपलाय की जब मैं जॉब में कर रहा था कुछ-कुछ लोग थे ठीक है वह बहुत कुछ सोचते थे वह 15 मिनिट में क्या बोलते थे पास लिए लेक्श्र कर L.A. चलते- सुचना चलू कि अक्या वर्यसा को नहीं तो सबके लिए में वापस वतारो थेन चलो तो अब मुझे बताओ अब मुझे बताओ अब मुझे प्रफिस से कितना जाए लूग कि अन्दर से इतना जाएगा तो एक से से कितना जाएगा एक से कितना जाएगा अब मुझे बात बताओ अब मुझे बात बताओ कि यहां पर कि क्यू से मुझे बताओ कोई भी सर्फेस यह कितना दूरी पे होता है इसका एक तुगा का पूरा ऐसे एक साइड है ठीक है और प्लेट के एक्जैक्ली से सामने एक टू डिस्टन्स पे एक चार्ज रखा है ठीक है और बोला इस चार्ज का इधर से किसना होगा तो मुझे पताओ सब्सक्राइब पता नहीं होता तो तुमको क्या करना पड़ता इसकी कुछ रख में यहां पर चार्ज के सामने रखा है तो मैं मुझे मत्फिन फ्लक्स निकालने के लिए करना पड़ता है कि नहीं होता है कि नहीं होता है तो इलेक्ट्रिक फिल्ड में इंटिग्रेशन से करता तो प्रॉब्लेम होता है तो इलेक्ट्रिक फिल्ड इन्टिक प्लक्स नहीं करूंगा नहीं करूंगा गॉस् लॉसे मुझे बताओ यह यह है और यह लग्डवाइटू है तो मुझे बताओ फिर इसकर्शन को सॉल करने के लिए तुमने क्या किया एक क्या बनाया मतलब मैंने इस इसे मैं रिखता हुआ तो यह ऐसे कलर में इसे डिखा या कि यह पूरा का पुरा चार्ज क्यूब में रखा है तो इस कितना नॉट से कितना जाएगा उस लॉडिक से मैंने कर्षण को सॉल किया गाइस लॉजिक क्या समझ मैं है तो मेंने मेंने यहां पर मतलब फ्लक्स तुरू वन तरफेज कितना होगा में घृत्व सरफेज। समझ में आया की नहीं आया पहले बताओ तो मेरा एक दम सिंपल मैरा क्वेस्ट था कि दना निकले सब्सक्राइब लेकिन को कैसे सॉल करना है समझ में आ या वापस बोल रहा हूं इसके बाद नहीं समझ में तो पहले मैंने क्या बोला एक यह सरफे से ठीक है इसका साइड लेंड और यहां से एक चार्ज रख तो बोला इस सरफे से कितना लग जाएगा अब इस क्वेशन को सॉल करने के लिए मैंने अभी यहां पर क्वेशन दिया थे क्यूब होता है क्यूब के अंदर सब्सक्राइब तो मुझे बताओ यह और एक सर्फेस कोई भी सर्फेस से इसका डिशन कितना होता है तो मुझे बताओ यह क्यूब चार्च इस पूरे क्यूब से कितना निकालेगा अरे कितना फ्लक्स निकालेगा तो एक सर्फेस से कितना निकालेगा लिए तो यहां पर कितना आ गया क्यूब है संज़े गई लंग तो क्या होगा तो क्या करना पड़ता तो फिर क्या करना पड़ेगा इंटीक्रेसिंच और ठीक्या क्या को उन्ट्राब हो यह प सिरेगा ते इसा कोच्छ के तो सकते लेकिन तो आपको बताऊंगा वह कंडीशन के थिक है पहले अब मुझे बाद बताओ क्रेशन नबर फोर यह आपका लिख्के हो गया होगा अब यह क्वेशन नबर पॉर्ट अब मुझे सब्सक्राइब क्यों है जो मुझे स्फियर के अंदर तो मुझे स्फियर के शुरू कितना फ्लग जाएगा तो कोई रखा है और हमिस्फियर के अंदर यहां पर चार्ज क्यू रखा है तो मुझे बताऊ है हेमिस्फियर के सब्सक्राइब के समंझ तो मिने एक्स्टर नोट तो कितना जाएगा तो फंदा समझ में आ रहा है इस 2021 के समझ में कैना है झाल झाल जो मैंने क्वेशन आप आपको पता है यह सब जई में नीट में तो एकदम आते हैं अब थोड़े से अच्छे क्वेशन करते हम लोग ठीक है तो अब यहां से थोड़ा सा एडवांस और उरियंटेट सेशन हम लोग स्टार्ट करते ठीक है अगले लेक्चर में भी गी अब यह मैं इस वक्रिख से एडवांस फ्लॉस टोगो सोश्प्रवेश्स लिए अगली भी तो अग्टीन्यी आधमी इसवी अप्ते से कर दो स्टार्व एसे घुछ मतलब यह तो अगे वाले पढ़ाता ही इसके आगे वाले अग्स्तों वह थोड़ा लोग सुनो कि लेक्शिर आज कर लेते हैं ठीक है ने मौर्निंग में तो जो है आज जो है आज में एक हिगहं बब्देशिर लेने वालोस त्हां सब्समें कुछ पूछन से सब्सक्रां को सब्सक्राइब है तो ने सी सब्सक्राइब विएक बढ़ोटा करने गिरेशं बेस्टीज लेक्षेämän ठीक हैं और कोई भी टॉपिक वहाँ पे में कुछ भी ले सकता हुँ अब या आज खास करके इलेक्टर स्टेटिक्स लेने हो ठीक है यंस्व जी सिर्फट वालेओ बेटो द कि मत बैठो सेसी वालो डुमी मत बैठो कोई द अज जिनको एडवांस करना है वही लोग ठीक है वापस बोल रहा हूं है चलो कि आगे बड़े आगे बड़े गई आगे बड़े कि अब मुझे बात बताओ क्रेशन नमबर तिक अब मुझे बताओ अब यहां पर देदिया मैं अभी यहां पर देदिया कोई बोल सकते इसके यह ड़ी डेकिन अब जो चार्ज रखा तो कहां से कहां पर रखा ता मथे यहां पर आठों हैं तो यह यह प्लेट इस से से इडिशंस अपे रखा लोग निकल सकते होगि एग प्लेटे से से सब्सक्राइब आपका आवाज गया तो यह जो प्लेट है यहां पर देखो पहले मैंने चार्ज कहां पर रखा था मुझे बताऊ यह चार्ज जो इस प्लेट से सब्सक्राइब आपका अब इसा पकड़ लो से नहीं कोई कॉई कॉर्णर से अब मुझे बता इस क्रेशन में सब्सक्राइब एडिस्टेंस पर रखता हूँ चार्ज कोई भी कॉर्णर से तो मुझे बताओ यहां से फिर फ्लक्स कितना जाएगा इसके फ्लक्स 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 कितना होगा समझें बताओ यह थोड़ा सा दिमांग लगा थोड़ा सा दिमांग लगा और बताओ इसे तो सही लिखा है लेकिन आंसर बताओ फाइनल अंसर बता तो मुझे आंसर कहा हैं अगे अगे तो ना अरे आंसर बताओ फाइनल अंसर बताओ अ जो इसको मैं बोलूँगा कि उसका इमेजेशन सही है ठीक है जो इस आंसर का सही आंसर अभी देगा मुझे मैं बोलूँगा कि आपका प्रिपेरेशन एक दम सही चल रहे है अगे देखने तो कोल है ठीक है रीशी गुड़ अब तक सिभी रीशी ने सही आंसर दिया है सब लोग आंसर डालो तुहीन ने सही आंसर दिया है बाश्चों ने सही आंसर दिये हैं दिया है मंदान ने सही आंसर दिये हैं अजिंग के पवार सही आंसर दिये है प्रणाव बक्षी अंसर दिये हैं मैं देख रहा हो भाई कों सही आंसर निकाल पाएगा इसका जितने बीजार अभी जो दो लुक बोल रहे हैं अक्षय सही आंसर है यंचावान सही आंसर है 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 कि चलो पहले तो मुझे बात बताओ गाइस मुझे पहले बात बताओ चलो यहां पर बहुत दिमाख लगए आपने यहां पर देखो चलो यहां से दिखाता हो वीडियो पहले वीडियो देखो यह एक बूक है ठीक है इसका साइड लेंद्स ए और यहां पर अब मैंने चार्ज रखाएं यहां पर रखाएं चार्ज यहां पर रखाएं अब मुझे बताओ यह चार्ज किसी का सेंटर है क्या कोई ऐसे प्लेट का एक षैंट का सेंटर्ट तो है नहीं यह मुझे बसाओ ऐसे कि जालेकर बहनेंगे तो जुनdemo का बनेगा अब बैसिकली यह जो हो गया यहां पर यह एक साइड लेंज अब मैंने ऐसे और एड किया यह एक के मैंने और एड किये तो अब मेरा जो प्लेट बन गया वो टूए का बन गया तो मेरा जो क्यों बनेगा कितने लेंद का बना यहां पर इमेजर अब मुझे बना इसेंटर में चार्ज आ गया क्यों तो मुझे वज़ा इस पूरे सर्फेस तो पूरा गया इस पूरे सर्फेस से थो पूरे से अब क्यूबाय इतर नॉट जो पैसिकली क्योवाय से गया है वो कितने हो रहा है 1234 क्योंकि मुझे तो इसी से पूछा है गया है तो मुझे एक से कितना जाएगा एक से यहां से जो जाने वाला है वह कितना होगा क्यूबाइश एपसलन नॉट वह और इंटू बन बाइप पॉर हो गया कि नहीं समझे तो इसका अंसर आएगा क्यूबाइश एपसलन नॉट कुछ लोग ने इसका अंसर सही दिया गई आपका इमेजनेशन अच्छा है स्ट्रॉंग है तुम्हारे इमेजनेशन मैथेमेटिक पर अच्छा करना पड़ेगा स्ट्रॉंग बनाओ ठीक है कि इतना मुझे बताओ इतना समझ में आ रहे हैं इतना समझ में आ रहे हैं कि तो मुझे बता फ्लक्स कैलकुलेशन के कितने मेथट्स है यह सब एडवांस वाले प्रॉब्लेम इडवांस वाले प्रॉब्लेम से और एक अच्छा प्रॉब्लेम दो इससे क्यों पर एडवांस वाला कि वह देने के पहले में एक और पढ़ाता हूँ एडवांस का ही कंसेप्ट है उसको लोग यूज करेंगे एडवांस में गाई सब लोग ध्यान से सुनों ठीक है यह यह बहुत काम का हुद आप क्यूंकि अच्छ अच्छे क्वेश्चन एडवांस के और अजई एडवांस सब्सक्राइब करेंगे वैसे मतलब वह मतलो लेकिन लेकिन यह साल करने के पहले यह सारे कंसेप्स अपके क्लियर होना चाहिए तो ही वह कंसेप्स हो जाएंगे ठीक है चलो अब आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते एक चोटा करते तो फिर इसके ऊपर के वेश्चन देता हो तो मुझे जबता कि कितने कितने मेथर में आपको बता रहा हूं मैं पहले तो नॉमल एग्जम सिंपल सिंपल पर आते हैं इड़ोट एसे नहीं बना तो इंटिग्रेशन लेकिन इंटिग्रेशन लास्ट में करना पर डिरेक्ली यूज करने गॉस्ट लॉट वह भी नहीं हो गया तो यूज करने का भी देखा अपने इमेजिन सर्फेस बनाओ गॉस्ट अफट अफट निकलता है तो फ्लक्स तो एक गॉस्ट वह से बहुत एजी निकलता है कि नहीं निकलता है ठीक है लेकिन अब इसमें अभाएं जो में यहां पर देखके हो हूं सब लोग यहां पर देखो कि मैंने बोला एक डिस्क दिए है ठीक है एक डिस्क है ठीक है डिसक का रेडिया से आर डिसक है और बोले इस डिसक से सब्बूस कोई एक्स डिस्टन्स पे एक्स डिस्टन्स पे चार्ज रखेंगा और बोला कि अब मुझे इसके कितना निकलेगा तो पुरा कोन बन गाया ने तो यह तो डायरेक्टली होगा क्या स्कूल कर सकतेगा और मैंने बोला इंटीक्रेशन को में ना बोलता हो पुछो पुछो निए इतना इसी नहीं है और जैड़ानस में आप बैठोगे तो जैड़ाइब आपके वाद इतना टाइम भी नहीं कि आप करो और की जैड़ानस में बैठे हो कर रहे हो integrator is always the last option और बनेगा साहिल तो क्या हो यह भी नहीं पता इदर से कितना जा रहा है और फी इतना भी नहीं पता रही तो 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 कि सिंद्यश्च के करेखी दूसरे कंडिशनमें सिर्फ के एरिया का अशGroup करने का का और उसको डूनों को एड करने का कैसे कर एक कंडिशन में करने का कि ऑ डिसक नहीं है वी रिंग जैसे तो क्या होगा तो मतलब इंटू यह जो एरिया होगा वो प्लस कैसे इंटू एरिया कैसे निकलेगा यहाँ पर इलेक्ट्रिक फिल्ड चार्ज पॉइंट क्यू से है न कोई भी पॉइंट पर हर एक पॉइंट पर दाइरेक्शन अलग है उसका हरेक्ट्रिक फिल्ड का अलग अलग है और पूरा थी डिमेंशन है वो भी तुमको समझ में आ रहा है कि अलग अलग है इलेक्ट्रिक फिल अलग है कोई बोल सकते हैं और और कोई में तो इतना संबल में आपको इंटू डिस्क नहीं कि मैंने क्या बोलें इंटिक्रेशन से करेंगे तो वाट लगेगी ठीक है गाई सब लोग यहां पर देखो और क्या हम को ओपन अप कर सकते हैं अब अब तुभी हैं डिस करके रख हां क्या बोल रहे हूं और को ओपन अप कर सकते हैं क्या अब वो कौन का वहें स्कुर स्कूरा बनाएंगे नहीं नहीं वो तुच टारी कर सकता है तो इसे नहीं नहीं करना है और और पिशुछ पार्ट नहीं है यह से एंटेटा लेकए कर सकते हैं दिए करना पड़ेगा तुम को समझेगा कि क्लेक्ट पिर रिंग को ना पड़ेगा पड़ेगा ठैक्ल नहीं चाहिए को है । कि क्यों की साइड से कर सकते हैं इस कंसिप को हम लोग बढ़ते हैं कि एगें वह आप इचा एडवांस का कुछ आया और आपको समझ में आ लगाने के कोशिश करने के वह नहीं हो पाया तो हमेशे इंटीकर नहीं रहेगा लेकिन वह क्वेश्चन कभी आए गए कि अब बंदे ने वापस कॉल किया अब यहां पर देखो कि अब इस वाप इस वाप इस वह पर पहले बदाता हो सब लोग दैंस इंगल तुम ने सब अब तुमने सब्सक्राइब नाव्मल तुदि एंगल इस ठीटा तो सॉड़ेंगल किसमें मेचर होते हैं अब मुझे बताओ जो में सॉलीड एंगल का एक्टल कंसेप्ट है वह ता बाद में आतिक सरसे पूछ लेना लेकिन में एक सिंपल बदाता हूं जो इस यहां पर आपन देखेंगे यह जो एंगल है यह जो एंगल बनाया है फीडी एंगल इसको मैं लिखूंगा यह साइं स अब इसका डेरीशन जो मैं लिख रहा हूं इसका डेरीशन में हाप नहीं दूंगा आप दूंके ला सकते हो सब्सक्राइब और यह जो होता है यह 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 इंगल को हम लोग भोलते किट टीटा नहीं क्या बोलते हैं कि कौन जो है कों का तोटल एंगल ठीटा नॉट होगा है तो यह हाफ एंगल होगा की नहीं बराबर तो यह चीटा नॉट है और यह तो इसमें रिलेशन का है इसमें रिलेशन डिरेक्टी में लिखता हूँ सॉलिड एंगल टू पाई वन माइनस कॉस थीटा नॉट समझें एक मैसमेटिकल प्रूफ है आपको चाहिए प्रू करके लाओ जिनका मैस सही है तू करके लाओ ठीक है मैसमेटिकल प्रूफ अभी मैंने डायरेक्टी बसा दिया है तो इस सॉलिड एंगल और आपको याद आप समये गई सबमजना का इसमेना हमारे ठीक है अब मुझे बताओ पूरा ब्रचुद फूरा 3D एंगल कितना होगा मतलब 3D एंगल मतलब 3D एंगल टोटल कितना अप्र दिखता और इस अथिस कुण कितना है क्या है है हाँ यह ओमेगा की तरह दिखते है कि प्रींगल कितना होगा कि वृप यह कितना हो तुमारी विसा सीज फॉर्मॉला के इस अफ से कितना होगा बताऊ ए जो मैंने यहां फिर मेंतमेटिक लिए फॉर्मॉला लिखा यह तो मुझे तब पूरा थीड हैंगल कितना होगा जीरो जीरो मत बोलो तुम लोग गज़े ऐसी बाते करते हो कि सब लोग यहां पर जीरो जीरो लिखने के राइट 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 रुटु जाने सही लिखा है कि क्या होगा कि और रेडियन में रालो भाई आंसर कि पूरा 3D एंगल कितना होगा तुम को राइट अच्छे ठीक है कि दैन में रखना फूरा जो 3D एंगल है फूरा 3D एंगल फूरा स्पीर कर लो तो मुझे उता पूरे स्पीर में थीटा नॉट कितना होगा कि अज़ीटा नॉट कितना होगा पूरे स्पीर में लोग बोलते हैं तो यह टूडी एंगल सपोस होता है तो फाइन ओड की वैली कितनी होगी पाइड होगा ना भाई ने होता है ना भाई वन अटी डिग्री होता है कि नहीं ने तो अब मुझे बता यहां पर टूपाइड है ठीक है तो यहां पे हम लोग क्या लिखेंगे कि तू पाय वन माइनस को सीटा नौ तो टू ना होगा सो फोर पाय तो मुझे बताओ तोटल ट्रीडी एंगल कितना होगा कितना होगा इस पॉर पाय होगा अब इस पॉर्मुला को दिमार्ट में रखो लिखो इसको लिखो फिर इसक्यू में अभी बताऊंगा इससे गॉस्वल करते अभी यह सब्सक्राइब अगया तो इससे गॉस्वल की क्वेश्चन के सब्सक्राइब करते बताऊंगा मैं कि इससे कैसे गॉस्वल की क्वेश्चन सॉल करते वह देखते गाइज अपन कि अगे अगे पड़ें आगे करें तो अब मुझे बात बताओ नहीं अब मुझे यहां पर बात बताओ अब इससे गॉस्वल करते वह देखते जड़ा गॉस्वल कर्शन नंबर काहते नहीं कर्शन नंबर निए पहले कार देख लेकिता है कभी धायमे कभी भी चाज़ कोई भीगी चाज को कि मुझे बताओ कोई भी चाज यहाम पर क्यूब रखा हुआ है कोई भी चाज सबस्सक्राइब कितना होता है कोई फिर इंगल क diff령 कितना होता है इस तो कोई भी उक्लक्स की वेल्ट कितनी होते बढ़ाइब तो यह जो कितने एंगल के लिए है कितना प्लक्स के लिए है कि यह कितना प्लक्स कितना होगा तो फ्लक्स की वैल्यू कितनी होगी फोर बाइ एपसलन नॉट एक मेंड़ा तो इन्टू एपसलन नॉट इन्टू क्या यह इन्टू यह अरे यूनिट्टी में शट्टाब है यह प्रॉस मुल्टिप्लाइ करो ठीक है तो इन्टू सॉलिड एंगल डिवाइड बाइ पॉर इसे अपना में और यह अपना में फॉर्मूला ऐसे मत तो और प्रॉब्वी चार्ज और पाइस अंगल निकालता है तो फ्लक्स के लिए निकालता है तो प्रॉड के लिए कितना अप्लग ठीक है अब मैं एक क्वेश्ण देता हूं आप खुद करोगे ऐसे बहुत सारे क्वेश्ण में देशाकते हो बाद में ठीक है पहले यह हो गया इतना हो गया इतना हो गया को इसको इसको समझ मैं आएगा लाज कर दो कि अलिक क्यों पोर पर अप्सलोर एंटू यह यह भी लिख सकते हो तुम को भी लिख सकते हो पहले इतना लिख दो कि आज का जो अपना लेक्टर है मतलब आज का जो एडवांस प्लस लेक्टर दस बज़े का बताऊंगा वह होगा की नहीं होगा कि मुझे पता नहीं कि वह कितना मतलब या फिर नॉमली अपन स्क्रींशेरिंग से कर सकते हैं ठीक है हमारा वाइफाई तो गया यह मोबाइल लेक्टर के बारे में कि 945 को बताऊंगा की लेक्टर है की नहीं ठीक है दस बज़े का है और जो भी 10 बज़े का लेक्च्च्राइज हो गाज है एडवांस तो प्योर इंटीग्रेशन बइस लेक्च्च्र होगा integration आप इंटीग्रेशन करूंगा गां जाता लगेगा और आपको दो से तीन लेक्च्च्र में लगा ता इंटीग्रेशन के सब्सक्राइब करें कि देखो काफी सारे इंटिग्रेशन होता है हमेशा तो उसके उपर आप कंफर्टेबल होने चाहिए तो अब मुझे बात बताओ सब्सक्राइब यहां पर सब्सक्राइब यहां पर देखो जो मैं यहां पर बोल रहा हूं यह एक डिस्क है और चार्ज रखाए जो एक डिस्क से कि इस डिस्क से कितना फ्लक्स निकलेगा और दिस्क रूब यहां से से इतना है तो मुझे निकलने वाला है कि बताओ कि इसक्राइब लेगा के कि कि इस क्षेशन को करेंगे कर दो, कि उना है दो. कि उना होते हैं कि पुले टो, कि उना है, दो को यह लो, गि तो दो, कि उना है, फुह दोर कि लेए भी, कि बताओ मैं बताओ चलो पहले यहां पर देखो जहां पर चलो ठीक है जो भी है अपने जो भी कुछ कर रहे हो पहले यहां पर यह जो है यह तोटल एंगल है इसमें हाफ एंगल कितने है एक इस तो पाइ वन माइनस फॉर्टी पाइए तो सॉलिड एंगल लोग ने नाइट एंड लिखके गलत किया है तो डेन में रखना है यहां पर टूपाइड क्या होगा तूपाइड वन माइनस वन भाइड रूट टू तो इस इस मैं सॉलिड एंगल गाईज इस मैं सॉलिड एंगल अब मैं क्या करूंगा जो मेरा फ्लक्स कितना होता है तो बोलेंगे इस एंगल के लिए मतलब टूपाइड वन माइनस वन भाइड रूट टू के लिए कितना फ्लक्स जो मेरा आंसर है तो मेरा फ्लक्स की वैल्यू क्या हो गई ठीक है तो क्यूबाइड एपसलन नॉट तो होई गया इंटू टूपाइड तो यहां पर आ गया समझ में आ रहा है ठीक है तो यह और यह मुल्टिप्ले हो गया तो बाइड प्र पाय तो आंसर क्या बचाए यहां पर ठीक है वन माइनस वन भाइड रूट तू ठीक है इंटू तू मतलब यह वाला आंसर आगया ना विसले तो रूट टू समझे क्या गाईड यह मुझे निकाल सकते हो अभी कोई भी क्वेस्ट निकाल सकते आप लोग गई मुझे पाइब कोई भी क्वेश्ट निकल सकते अपना अपना कि बहुँत अच्छे पुछे गए है ठीक है कि एडवांस में काफ़ी अच्छे-च्छे पुछे गए तो दिमार कर जाना पड़ता है बाक्की कुछ नहीं कुछ नहीं एक और फिर खतम करते लेक्ष्ट कि इसको लिखो मंदल यह तो क्या है सॉलिड एंगल निकाला मैंने फिर अंसर आ गया ठीक है कि लिखके हो गया सबका लिखके हो गया है कि आगे बढ़ते हैं अब यहां पर देखो यह भी देखो लेकिन फटाफ़ तुम लोग करूं कि चार्ज क्यूं रखाए कि लिखके हो इसक्षे क्या है तो और यहां पर देखो और यहां पर देखो यह एक डबबाए डब होते हैं अब को समझ में आ रहे हैं लेकिन यह सब जो है ठीक है इसका जो लेंट है यह मतलब यह पूरा का पूरा जो डबबाए तो बोला है कि अब मुझे क्या बोला है इस से नहीं बागी वाला उसे किसना निकलेगा वह पूछा है यह वाला मैं दूसरा डब्ब है उस्ते कितना फ्लक्स निकलेगा वह पूछा हूँ ठीक है बतलब गाइस तो यह रोकिया आप लोग ऐसा करके रख सकते हो अब बताओ कि किसना होगा अंसर कि कि आपको समझ में आया कि नहीं आया पर लिए वह बताओ कि वापस बताओ कि कि वापस बोलता हो और को एक मिनिट और कि एक एक सिलेंडर एसा रखा हुआ है कि इस मैं सिलेंडर सिलेंडर की हाइट है फाइव आज कि सिलेंडर का बेस है आर अब यहां पर एक पुरा सिलेंडर है और यहां पर चार्ज रखा है क्यूं जो उपर वाले सर्फेस से रूट थ्री आर डिस्टन्स पे हैं सेंडर पर आपका वीडियो लैक कर रहा है कि इसलेंडर के यह वाले सर्फेस से कितना फ्लक्स निकलेगा यह वाले सर्फेस समझ में आया यह वाला नहीं बाकी वाला सर्फेस मतलब पूरहां कि उपर वाला उपर वाला चोड़के बाकी वाला सर्फेस से इतना फ्लक्स निकलेगा बताओ जड़ा फड़ा पड़ा आंसर बताओ झाले सर्फेस झाले सर्फेस इस वाले सर्फेस जबताओ मुझे आया किसी का कैसे करोगे तो बहुत गंदा तो मैं जब गंदा आये गां लेकिन मुझे एक बात बताओ यहाँ पर पहले तो मुझे बताओ यह एंगल कितना है कि इसको निकलना यह वाला एंगल निकलना है कि नहीं निकलना है यह ओमेगा निकलना है पहले मुझे बताओ यह वाला एंगल कितना है सब्सक्राइब यह वाला जो एंगल है वह लिखा मैंने ओमेगा डैश ओमेगा डैश कितना है कुझ आरि टू पाइ्ष भयानकना कॉछ प्रीया टूह लूट्री अपॉन। अब हीले मुझे बताओ यह यह इंगल कितना है यह ओमेगा कितना है कि जो मुझे और निकालना है मों टोटन एंगल से तक तुक स्च कितना है पूरे एंगल पोर पाउ कि इसमें से इतना इंगल लिखा दो पॉर पाइ डिवाइदस टू- पाइब माइनस एपको समझ में आ रहे हैं कि आपको ईसमझ में रहे हैं कि क्या बोलू है कि उपाई माइनस कि तू कैंसल एक विपाय बराबर आप तुम मुझे बता यह जो मैंने लिखा वह समझ मैं तुमको तो इसका अंसर कितना एगा इसका अंसर कितना एगा तूपाइल ठीक है प्लस फ्रूट स्रीपाइल तो यह हो गया मेरा यह क्या हो गया मेरा करें है कि यह वहले ब Eisen limitations कि लिए कि इस प्रसराब के लिए कितना तो यह और उस्तिक्लश का अंसर क्रॉज मुल्टिप्ल Saya करें है तो इससमझ मनette क्गेश तो इस तरीके से इस वेल्य वैलियू आप डारेक्ले लिख दे सकते हो विए टू रूट थी तो मुझे बसा इस क्वेश्चन को सॉल्ड करने के लिए अपने किसके यूज दिलिया किसका यूज दिलिया से किया कि नहीं किया ठीक है अगर अगर दोनों मतलब अगर सिर्फ वो सिलिंड्रिकल सॉर्फिस का चाहिए था फ्लक्स तो फिर दोनों डिस्क्स का सेपरेटली काल्कुलेट करके सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा ना टोटल से सिर्फ सिलेंडर से करना होता तो फिर यह डिस्ट भी निकाल के यह डिस्का यह डिस्का दोनों का सब्ट्रैक करके टोटल फ्लक्ट जो है क्यूब एफ से सब्ट्रैक करने मतलब तुमको समझ मैंने गॉस करने समझ मैं आज कुछ ज्यादा ही लेक्चर मैंने केच लिया एक लाज का कुश्चन दो मतलब फिर एडवांस का में लेक्चर नहीं रखूंगा मतलब यह यह एडवांस होज रहे हैं बहुत अच्छा कुश्चन है दू के मतलब देता हूं मतलब क्या रात का लेक्चर नहीं जाएगा क्योंकि आज वैसे भी नेट का प्रॉब्लेम चल रहा है तो अभी खीट लेता हूं ठीक है उसके बाद ही मतलब रात को वापस तुमको जगह जगह क्यों रखूंगा मैं उससे अच्छा भी कर लेता हूं वह ब सब्सक्राइब को दिखाएगा बाकी लोग नीकल सकते हैं और दो क्योंगा नहीं जाएगा आपने फटा पट किया तो फटाफट हो जाएगा देखते कों करते हैं को को यह क्या दिखें यह क्या है है मैं है लाइट हमिस्वियर है मुझे बताऊ यहां पर सब्सक्राइब ने सबनाख जाता है कि अब यहां पर चार्ज में तौप पे रखता हो आप अअ अब मेरा आह सवी इस चाहर के वजह in सभी मिफ्रारश के रिकितुट सरफेश की सब्सक्राइब कि इसनी पिक यह रम लॉच जाएगा निकाल çek और चाहर जीबृ से ऑट इस से कि इम थे अब तॉब अधिस एंटर ती 피부 सब्सक्राइब करो तो फिर उसके वाद बताएं के आपको करो तो फिर उसके वाद बताएंगे आपके कर वा दोपके आपके वाद बताएं रेज है तो सी जदके वाद बताएं के वाद बताएंगे बताएंहें के वादेन रेकर लोक अवर सुष का है को औताएंगे पया कि तो झाल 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 जावन तुभी हैंड्रेस कर जाना तुभी हैंड्रेस घर्ड़ झाल प्रिशी एंड्रेश कर उत्तरा हैंड्रेश गर पाजवे एंड्रेश गर हेट टुभी हैंड्रेश गर तुहीन हैंड्रेश गर पाजवे एंड्रेश गर ठीक है मेरे को एक बात बताओ साहिल क्या करेगा क्या सोचा क्या वो बता में तुहीन तुने क्या सोचा तुहीन अब्रेश गर्वीन कुछ समझ में निया रखाप्र अब्रेश गर्वीन क्या सब्सक्राइब क्या करना वड़ा भी वो आइड़ा निया रहा है क्या करूं इसका कुछ दूसरा कोई फिगर बना सकता है क्या जिगर क्यों संद्र जब रख्राव इसमें मैंने क्या किया कि आपने और वाला डॉम जया है ना मैंने ड्रॉकर तो मैं उल्टा डॉम ड्रॉकिया उसके अराउंड एक सिलेंडर रज्यूम किया जो सिलेंडर का जो लेंथ है डाट इस तू आर नहीं सिलेंडर के लिए मत कर तो उसे आया मतलब यह अंदर का अंगल आया मुझे ओमेगा कि अधियू बनाता तो नॉर्मल डैरेक्ट करना इसे निकालेंगे मतलब और इंटेग्रेशन के कैसे होगा यह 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 बना इंटेग्रेशन का तुरा डाउटफुल अधिकर सब्सक्राइब अधिक तो अंगल नहीं निकल रहा है और यह बंदर कर में तो असजंदर की राइब रहा इंटियू अधिक अधिक पर और दॉप सब्सक्राइब कि इन जो डिस्क निचे का वह से क्यों चार्ज तब फोर्म जैसा फोर्म करके दिन और दाट आर बीसी मौज़र रहेट अरिव भी क्या यही मिलेगा नहीं इसे ही मिलेगा मतलब हमें इसे ही ओमेगा भी मिलेगा इतना है तो ओमेगा मुझे आया टूपा इंटू वन माइनस वन बाय रूट टू नहीं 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 तो वे तो तुमने यह वाला क्षिशन कराया ना डी स्कॉला यह वाला ना कि तब तक उमेगा नहीं मिल रहे तब तक मतलब लाइक उसका हेमिस्पेर वाला फिर पार्ट अलग से सॉल्ट हो सकता है ना हो सकता है कि तुमने सोचा सही है तेकिन और एक श्टेप आगे बढ़ना है कि एक श्टेप आगे बढ़ना है कि तुम लोग वह मतलब एक यह क्वेश्टन मैंने सिर्फ हवा बना के रखे थी ठीक है एडवास का क्वेश्टन है नो डाउट लेकिन इसका अंसर डाइरेक्ट आना चाहिए आपको अब सोचे थोड़ा सोचों गया होगे सचेंगे तो आएगा अब बताओ क्या अच्छा दो में डोना कि हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ कि अधिक है ने पैरे बोला नहीं वह स्फियर है वह ठीक है नोट पैरे बोला बट यह सही बोला है तुने लेकिन आगे सोच कि मैं आंसर बताऊंगा तुम रोगे तुम बोलो के सब्सक्राइब आपको इतना इजी कुर्श्चन थाच अगे रोगे डिवार्ड़ नहीं वह स्वेयर का फाइंड़ गरेंगे अंडेन विल्डिवाइड डिवाइड़ ग्रलाइव दू स्फियर करके से आएगा तो वो स्फियर के सेंटर में सुझी रखा है स्फियर के टॉप पे रखा है लोग यहां पर देखो यहां पर देखो यहां पर रखा है रही है पहले तुम बात बताओ गाइस मुझे बात बताओ इस चार्ज अपने मेसेज पूरा निकलेगा तो तोटल कितना यह जो तोटल फिल्ड है यहां से जो फ्लक्स जाने वाला है वह कितना है यहां से जानेवाला तोटल फिए कितना है कि मदलब पूरे हमिस्पिर के और यह ईवन उसमें जाने वाला आपके पिट आप तुम्हेरा आइस्ट अड़े कोण वाला फ्लक्स इधर वाला इदर से जाने वाला प्लक्स को सब्ट्रैक्ल कर दो ग्रीन वाला को आप तो यह जो जो कितना था कितना निकाला था अपन ने इसे नीगाला था बैए यहां पर कर दाना कि 45 डिग्री अंगल आ रहे है और और 45 डिग्री अंगल आ तो यहां से निकलने वाला फ्लक्स इतना है कि यहां से निकलने वाला इतना होगा क्योंकि उपर वाला फ्लक्स तो नहीं अपने बाद तो इस टोटल फ्लक्स टे माइनस इन दोनों को सब्ट्रेक कर दो हो मेरा आट कीव बाइट्थ कि इसन नौट मेरा इस माइनस कीव बाइट्यू एफ्सलें मौट1-1 ज़िए प्रणोंवगोशी तुने सेन्ट किया था मु जिनने सेम कि अच्छी बात है जिन्होंने सेम कि अच्छी बात है कि तो तुमने बात अब यह पता नहीं कितने लोग ने आप सब्सक्राइब करेंगे कुछ पुछ पुछ पार्ट लाइक स्विवर का मदब स्विवर के कॉंटाट में भी नहीं है कैसे सम्झाइब अब सीधा सब्ट्राइब नहीं कर सकते हो नौ कि देख एग्जाट्ली उपर रखा है तो जो देख तुम उपर वाला देखो एगजेकल लिए तो यह फ्रॉकश तो यह भी अद्यीन क्यूच निकलत आए गया है समझे कैं कि है तो बच्चा जो है वो इधर से गया है सर बटो उसके बाजू से भी जाएगा ना थोड़ा इधर से सर मतलब वो जो सर्फिस है उस स्पीर का उससे बाहर से भी जाएगा ना पर कोई दिखा रहो नहीं यहां पर देखो अब मैंने बोला पासिंग तुरुप क्या देखोया अब मैंने सब्सक्राइब यहां पर रखा पर यह पूरे इधर से जो पूरा जो प्लक जा रहा है इधर से पूरा जो फ्लक जा रहा है कितना होगा फेले मुझे यह तो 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 दो थोड़ा कंफिूजिंग प्रेश्चन है नो डाउट लेकिन तोटल वह वाला कितना है इतना मानते हो कि वैट टू अपसेलन नौट है इसमें डाउट है कि इसको कि यह मानते हो क्यूब अब मुझे मैंने क्या पुछा है देखो मैंने क्या बोला है कि फ्लस उनली पासिंग थू दिस्क मुझे नहीं यह वाला फ्लस चाहिए जो यह यह वाले इदर से जाएगा मतलब क्या है जैसे यह चालू होता है एज्टी यह अपना this year नीचे वाला छीज तो जो फ्लस यह यहां से जा रहा almonds इदर इसके बात ये जह भ्लक्स बिश्पनलाक्ओ्स में जार। नहीं शाएगाइगे फ्लस इस चो पन वाला फ्लस नहीं चाहिए तो पूरा q by 2,1 में सकू क वाले ब म Konella , हाँ जायेगा ना, तो यह ब्लैक लाइन मतलब यह वाला ना, इदर तो जायेगा न तो यह दर से जायेगा न, पूरा कपुरा, यह तो निए वाला है मुझे, जो भी यह वाला जो मीने अलख कलर में दिया तो यह तो निकालना है न, अलग समझे ग्यां, अलग सबस्द ह हमें था सब्सकुत्सन वंच्राइज क्या अमें देकर अश्च नहीं चारज की रख्ता तो डूलक सिरू ऑगॡ ये निकालना था की नहीं सब्सक्राइज हुझे है तो क्या किया मैंने सिंबली है तोर्टल नीचे वाला उसमें से कौन वाला माइनस कर दिया ना कि समझे है कि प्वेशन वही था थोड़ा से जोमेट्री और थोड़ा से आपको वह नहीं हुआ इतना उसको सब्ट्रैक्ट कर दो काम खता हुआ गैज कि एक लाज का क्वेशन सोच क्या हो कि एक लाज का क्वेशन ने सोच क्या हो कि यहां पर जखो गई जुन्हें ने सौल कि अच्छी बाते कि इसको अगले वाले मतलब फ्राइडे के एडवांस में करेंगे सौल और यह जेर एक्सिस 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 य एक्सिस है ठीक है अब एक्स वाइप्लेन में पुनों यहां पर सब्सक्राइब एक्सभाट वाइट रखी थो एक्स वाई प्लेन में एक प्लेट रखी यह जो एक मेरे टोड़ा सान बड़ा बना देखे इसको प्रॉपर लिखे एक मेरे टो एक प्लेट रखी हुई है एक प्लेट रखी हुई है एक प्लेट के डायमेंशन्स जो मैं बोल रहा हूं धैन से सुन है ठीक है कि यहाँ पर डायमेंशन है कि इसकी यह जो लेंज है वह पोर ए है और इसकी यह लेंज है तुए है है एक ब्लेत कहां पर रखा एक वाइड़ हम इन् 모두 कि इन् पाइनाइट वाइड फिर फाइन वाईड र सपीले उन्New sú Suppose इसमाइड है वाइड इसमाइड है इंपाइड वाइड वाइड इन्पाइड वाइड अफ् apr लेंबडा कितना लेंबडा सब्सक्राइब नहीं इसे लाइंट वाइर उन्पाइन तो मुझे बताओ इस इन्फाइन वायर के बजह से अब यहां पिंप्स नदिये आप दो जो क्रिशन के वीजिए उसमें मैंने जो वायर है अब मैंने जो लाय है यह पैसे ट्रस के ट्रस ट्सक्राइब देए नियर चाहर सीटी लिनियर चाश्च समझें तो बोला है और यह जो वायर है और यह जो डिस्टन्स इस लेट से रूट 3A समझें तो बोला है कि इस इंफानिट वायर के वज़े से इस प्लेट से कितना फ्लक्स जाएगा है ठीक है तो फ्लक्स टूदिस प्लेट इलेक्रिक फ्लक्स तूदिस प्लेट अब प्रश्चन निकालके रख सकते हो आप लोग यह सब लोग देखो कि अब अब फ्लक्स टूदिस प्लेट निकालके रखना है कि मुझे बताओ चार्ज के वाइश पिल निकलता है वह कैसे निकलता है रेडियल आउट वर्ड रही रेडियल आउट वर्ड तो अब यह सब्सक्राइब करके रखना वापस जही एडवांस का क्रेश्चन है यह अग्यात व्यूद पर है सोचो सोच के आओ ठीक है वाइग दीक मिलते हैं सेर अहां बोलो सेर एक दाउट था, can you show last slide? अब ये इसको लिखो इसमें कहने करना है इलेक्ट्रिक फ्लक्स गहां से कितना जाएगा? नीचे वाले प्लेट के थ्रूब ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स से कितना जाएगा? सब्सक्राइब निकाल के रखो ठीक है पर्सों के रेक्षर के बाद आपको पूरा का पूरा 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 जो भी है अपने बुक में ठीक है काफी सारा हो जाएगा इसमें हो गया चलो काफी अच्छा लंबा लिखेर हो गया हां बोलो मुझे टाउट था जो गौस लाया ना सर वह एरिया को बताता नहीं है पर हमने देखा कि वह